Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Forward Studies. I am shanuahalawat और आज हम फिर से हाजिर हैं आपके सामने हिंदी के पार्ट वन के लिए 15 क्वेश्चंस को लेकर। हिंदी की क्वेश्चंस की हम जो सीरीज़ चला रहे हैं उसमें डेली हम 15 क्वेश्चंस को अपलोड करते हैं विद डिस्कशन, और आज उसका थर्ड डे है। तो फटाफट फालतू की बकवास ना करते हुए सीधा अपने क्वेश्चंस पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं, जिसमें हमसे पूछा है दिए गए वाक्यांश के लिए उचित शब्द का चयन कीजिए। और हमारे लिए वाक्यांश क्या दिया गया है? वीर पुत्र को जन्म देने वाली क्या कहलाती हैं? माता, वसुंधरा, जननी या वीर प्रसु। तो क्या होगा इसका आंसर? वीर प्रसु, यानी कि माता, वसुंधरा और जननी इसके सही उत्तर नहीं है। सही जो उत्तर होगा वो होगा वीर प्रसु। प्रश्न दो में हमसे पूछा गया दिए गए शब्दों की संधि ज्ञात कीजिए। इसमें आपको दिया गया है कि इतः जमा ततः क्या बनेगा, ठीक है, मतलब इसको दोनों को जोड़ के हमारा क्या बनने वाला है। तो इसमें जो पहला ऑप्शन है इतस्ततः और इततः, इतः या इत ततः, तो इनमें से जो हमारा पहला ऑप्शन है वो सही है, इतस्ततः, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन में पूछा है दिए गए शब्द का विलोम शब्द ज्ञात कीजिए। शब्द है भ्रम और इसके जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है निश्चित, निर्भ्रम, संशयहीन या निसंशय। तो यहाँ से जो उत्तर होगा वो क्या होगा? निर्भ्रम, ठीक है, ये सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर चार में हमसे पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण का उदाहरण नहीं है। ठीक है, इनमें से कौन सा ऐसा शब्द है जो कि विशेषण का उदाहरण नहीं है? सुंदर, घबराहट, दोहरा या हरी। यहाँ से जो हमारा सही उत्तर होगा वो होगा घबराहट, ठीक है, घबराहट जो है वो क्या है? विशेषण का उदाहरण नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर पांच, द्वंद्व समास के दोनों पदों के बीच किस चिन्ह का प्रयोग किया होता है? ठीक है, यानी कि जो हमारा द्वंद्व समास है इसको जब हम लिखते हैं, जैसे उदाहरण के लिए रात दिन, ठीक है, या फिर पति पत्नी, ठीक है, तो यहाँ से आपको पता चल रहा है कि इनके बीच में कौन सा साइन है, यानी कि किस चिन्ह का प्रयोग किया गया है, योजक चिन्ह का। अब अपने उत्तर देखते हैं हम, अर्धविराम, योजक चिन्ह, विराम चिन्ह या फिर अल्प विराम। तो सीधा सा आंसर आपको निकल के आएगा यहाँ पे योजक चिन्ह, ठीक है, द्वंद्व समास के दोनों पदों के बीच में योजक चिन्ह का प्रयोग होता है और यही इसकी पहचान भी है। कभी आपके सामने ऑप्शन आए ना और द्वंद्व समास पूछा जाए तो ये आप इसकी पहचान देख सकते हैं कि इसमें योजक चिन्ह का प्रयोग होता है दो शब्दों के बीच में या दो पदों के बीच में। अगला प्रश्न देखते हैं, दिए गए वाक्य के प्रकार की पहचान कीजिए कि ये जो वाक्य दिया है ये कौन सा वाक्य है। ठीक है, जैसे ही राधा आई वैसे ही पार्टी शुरू हो गई, तो इसका जो आएगा सरल, मिश्रित, समुच्चय बोधक या फिर संयुक्त। तो क्या आना चाहिए यहाँ से? जैसे ही राधा आई कॉमा वैसे ही पार्टी शुरू हो गई, तो ये क्या है? मिक्स है, यानी कि मिश्रित। यहाँ से आपको पता चल रहा है कि इसका जो प्रकार है वो कौन सा है? मिश्रित। प्रश्न नंबर सात में हमसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया सही नहीं है। तो ऑप्शंस देखते हैं। घोड़ा सड़क पर खड़ा है, घोड़ा सड़क पर खड़ा है अकर्मक क्रिया है या फिर नहीं है, अकर्मक क्रिया है, ठीक है। तो ये तो ऑप्शन नहीं है हमारा, ये तो सही है। उसके बाद है पुलिस ने चोर को पकड़वाया, ये अकर्मक क्रिया है? नहीं, ये अकर्मक क्रिया नहीं है, तो हमारा आंसर यहीं से निकल के आ जा रहा है। तीसरे ऑप्शन में लिखा हुआ है मुकेश खाना पकवाता है, ये प्रेरणार्थक है, सही बात है। माधुरी पुस्तक पढ़ती है, यह सकर्मक क्रिया है। तो यहाँ से सिर्फ सेकंड ऑप्शन ऐसा है जो हमारे आंसर के हिसाब से सही है, यानी कि इसमें जो अकर्मक क्रिया है वो ये इस वाक्य के हिसाब से सही नहीं है, तो सेकंड हमारा सही आंसर है। प्रश्न नंबर आठ में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध शब्द है, मतलब कि यहाँ से कौन सा ऐसा शब्द है जो कि अपने शुद्ध रूप में है। अतिशयोक्ति, एक है, त्योहार, महात्म्य, महात्म्य, ठीक है। तो पहला जो है अतिशयोक्ति वो सही है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर नौ में पूछा गया है दिए गए वाक्य में शुद्ध भाग को चयन कीजिए, यानी कि जो शुद्ध भाग है उसका चयन करना है। तो ये है हमारा घर के प्रत्येक सदस्यों से यह अपेक्षित है कि वे सद्भावना से रहें, ठीक है। तो यहाँ से हमें ऑप्शन देखते हैं पहले, घर के प्रत्येक अपेक्षित है कि वे सदस्यों से यह या सद्भावना से रहे। तो यहाँ पे जो ऑप्शन हमारा फर्स्ट है वो हमारा सही उत्तर होगा, क्योंकि घर के प्रत्येक सदस्यों, यहाँ से ये भी आ सकता है घर के सदस्यों से यह अपेक्षित है कि वे सद्भावना से रहें, प्रत्येक का यहाँ पे इस्तेमाल करना सही नहीं है, इसका प्रयोग सही नहीं है। तो पहला जो हमारा ऑप्शन है वो सही है। प्रश्न नंबर दस में पूछा गया है दिए गए शब्द का बहुवचन ज्ञात कीजिए। भारतीय का बहुवचन क्या होगा? भारतीय का बहुवचन क्या होगा बताइए? भारतीयों, भारतीयों, ठीक है। तो ये है हमारा सेकंड, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है इसका, भारतीयों का भारतीयों सही बहुवचन है, ठीक है, एक वचन ये और बहुवचन ये। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या पूछा गया है? निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग ज्ञात कीजिए। निम्नलिखित शब्दों में से क्या करिए? स्त्रीलिंग ज्ञात कीजिए। तो यहाँ से देखो राष्ट्र, दिन, राज्य या रियासत, सीधी सी बात है रियासत क्या है? स्त्रीलिंग है, बाकी तीनों हमारे पुल्लिंग में आ जाएंगे, ठीक है। प्रश्न नंबर बारह में देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित वाक्यों, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में उचित विराम चिन्ह का उपयोग किया गया है, ठीक है। अब देखते हैं जो हमारे ऑप्शंस हैं। अध्यक्ष जी हमारी बात सुनिए, जो परिश्रमी होते हैं वे ही सफलता प्राप्त कर सकते हैं। वाह आप खूब हैं, किसी पद का अर्थ स्पष्ट करने के लिए पूर्ण विराम लगाया जाता है। तो यहाँ से जो आपका ऑप्शन निकल के आएगा वो कौन सा है? सेकंड, ठीक है। जो परिश्रमी होते हैं वे ही सफलता प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ से आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर तेरह में पूछा गया है, निम्नलिखित शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द कौन सा है, यानी कि इनमें से जो डिफरेंट है वो कौन सा है। दिन, सवेरा, उषा, प्रभात। अब देखो, सवेरा, प्रभात और उषा एक ही जैसे हैं, ठीक है, इनका जो अर्थ होगा वो एक है, यानी कि भिन्न अर्थ वाला कौन सा हो गया, दिन। ये सुबह की बात हो रही है, सवेरा, ठीक है, और ये क्या हो गया, दिन, तो ये पूरा हो गया और ये है सिर्फ सुबह की बात, ठीक है, तो यहाँ से जो हमारा आंसर है वो क्या है, दिन। फर्स्ट ऑप्शन सही है। प्रश्न नंबर चौदह में पूछा गया है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे के अर्थ को सर्वश्रेष्ठ रूप से व्यक्त करता है। तो पहले अपना ये देखते हैं हम, जो मुहावरा दिया है, घर को जोड़ी जोगड़ा आन गांव का सिद्ध। अब इसका थोड़ा अटपटा सा लग रहा है आपको सुनने में। अब देखते हैं इसके ऑप्शंस क्या हैं। घर घर में मिट्टी के चूल्हे, घर का बेदी लंका ढाए, घर की मुर्गी का स्वाद नहीं होता। देखते हैं घर के ज्ञानी को सम्मान नहीं। अब देखो इन्होंने बोला है घर को जोगी जोगड़ा, ठीक है, आन गांव का सिद्ध, यानी कि अपने जो घर का ज्ञानी है उसको तो सम्मान की प्राप्ति नहीं हो रही है, लेकिन किसी और के, किसी और गांव में आप जाके सिद्धों को ढूंढ रहे हैं, ठीक है, तो उसका मतलब है कि आपको चौथे ऑप्शन को सही करना है, घर के ज्ञानी को सम्मान नहीं है और बाहर आप सिद्ध पुरुषों को ढूंढ रहे हैं, ठीक है, तो चौथा जो आपका ऑप्शन है वो एकदम सही है। प्रश्न नंबर पंद्रह में हमसे पूछा गया, दिए गए वाक्य के लिए उपयुक्त मुहावरे का चयन करें, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, ठीक है, इसमें कौन सा मुहावरा आएगा। वह कक्षा में अवश्य अव्वल स्थान प्राप्त करेगा क्योंकि उसने, यहाँ पे डैश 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 आएगा और यहाँ आपको इसका मुहावरे का चयन करना है। पहले अपने ऑप्शंस देखते हैं, बीड़ा उठाना, पत्थर की लकीर, पत्थर, अरे ये तो दो बार हो गया है, अच्छा इसको यहाँ पे कट करके ना आप एक तीसरा ऑप्शन में डाल लीजिए, जी तोड़, जी तोड़ मेहनत, जी तोड़ मेहनत करना, ठीक है, ये आप यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है उसकी वजह से ये दो बार आ गया है, आप इसको कट कर दीजिए और इसके जगह पे जी तोड़ मेहनत करना ये वाला ऑप्शन रख लीजिए। चौथे में है बाएं हाथ का खेल, तो कक्षा में फर्स्ट को कब आ सकते हैं, जब हम जी तोड़ मेहनत करेंगे, सीधी सी बात है, यही ऑप्शन जो आंसर था वो इसमें गिवन नहीं था, तो थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह से हमने आज के पंद्रह क्वेश्चंस को कंप्लीट किया है और आई होप कि आपके लिए ये हेल्पफुल रहेगा। डेली हम फिफ्टीन क्वेश्चंस को अपलोड करते हैं, आप इस वीडियो को देख के अपने स्कोर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने कितना स्कोर किया है फिफ्टीन में से। आई होप कि ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और फिफ्टीन क्वेश्चंस की सीरीज अभी चलती रहेगी, आप जुड़े रहिए चैनल से, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को अगर आपके लिए थोड़ी भी हेल्पफुल रही है, और अपने स्कोर को हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना स्कोर किया है फिफ्टीन में से, और साथ के साथ अपनी तैयारी को जांचते रहिए कि आपको अभी और कितना इंप्रूव करने की ज़रूरत है। So stay tuned for more videos and subscribe the channel, press the bell icon. So this is for today and thank you.